नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ जीते इन शुकला और आप देख रहे हैं डिस्टर एडवाइस रात के नो बच चुके और समय हो गया है ट्रिपल सी ऑनलाइन मौक टेस्ट का जी हाँ आज मौक नमबर टू है मौक नमबर बन का लिंक आपको ड नोटिफिकेशन आएगा एड्मिट कार्ट रिजल्ट जो कुछ भी अपडेट आएगा वो आपको मिलता रहेगा क्लियर है साथी साथ एक इंफॉर्मेशन मैं आप और आपको दे दूँ 5 दिसंबर को पांच दिसंबर को आपका कंप्लीट मौक टेस्ट होगा 100 कोश्चन का Most Important Questions जो आपके एक्जाम में क्या हो सकते हैं आ सकते हैं 5 दिसंबर को कमेंट ये चैट में टाइमिंग बताइएगा क्लियर है जो टाइमिंग ज्यादा स्टुडेंट प्रिफर करेंगे उसी टाइमिंग को मौक टेस्ट क्या कर दिया जाएगा अरेंज कर दिया जाएगा इसनल बी ऑप्षन बी एसनल सी ऑप्षन एमटी एनल डी ऑप्षन नन अफ दैबब बताईगा राइट आंसर क्या होगा फाइफ सेकेंड से आपके पास कमेंट या चैट में आंसर दे सकते हैं साती साथ प्रिप्रेशन लेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट व होगा जी हां वी एसनल होगा ठीक है वी एसनल नहीं होगा भारत संचाल निगम निगम लिम्टेड नहीं होगा ठीक है फर्स्ट जो है ए वाला है वी एसनल है ठीक है वी एसनल फर्स्ट आईएसपी इन इंडिया था ठीक है आईएसपी का फुल फॉर्म इंटरनेट सर्वि रिजल्ट क्या होगा, बताईएगा, A option 12, B option 12.5, C option 13, D option 2, बताईएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोसिस करिएगा सही answer बताने की, जी यहाँ good, कुछनों का right answer आ चुका है, और आपका time भी अप हो चुका है, इसका जो right answer होगा, वो होगा, 2 clear है, mode function में फिर से जल्दी से बता रहा हूँ, mode function reminder वापस करता है, सेसफल को वापस करता है, जब 50 को 4 से divide करोगे, तो क्या होगा, 2 reminder बचेगा, सेसफल बचेगा, वहीं इसका क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, next question number third, email में कौन से दो भाग होते हैं, A option username and home address, B option username and domain name, C option phone number and office number, of the above, बताएगा, right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, comment या चैट में answer बता सकते हैं, good, और आपका time up हो चुका है, कुछ लोगं का right answer आभी चुका, इसका right answer होगा, B, क्या होगा, B, इसका right answer होगा, समझ गए, username and domain name, email के दो भाग है, clear है, next question number four, निमलिखित में कौन सा IP address गलत है, A option 192.18.0.1, B option 11.11.122.14, C option 234.255.123.1, D option है, 265.123.11.0, बताई का right answer क्या होगा, इसमें से कौन सा IP address गलत है, 5 seconds है आपके पास, good, कुछ लोगं का right answer आचुका है, और question अच्छा लग रहे होगा, तो करपया like कर दें, ठीक है, कंजूसी ना करें, जाद से जाद लाइक करें, और share भी करें, तो इसका जो right answer होगा, वो होगा D, clear है, यहाँ पर जो D वाला IP address वो है, क्या है भाई, गलत है, D वाला IP address गलत है, क्यों गलत है, मैं यह भी बताए दे रहा हूँ, यहाँ पर यह दिम देखें, तो simple सा IP version 4 के सारे address हैं, पहली चीज, और IP version 4 में 4 octet होते हैं, देखो पहला भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग और चौथा भाग, ठीक है, इन हर एक भाग की मतलब हर एक part की जो value हो सकती है, वो 0 से 255 तक हो सकती, याद रखना, IP version 4 में 4 part होते हैं, और हर एक part की minimum value 0 हो सकती है, और maximum value 255 हो सकती है, 255 से ज़्यादा allow नहीं है, और यहाँ पर 265 दिया है, इसी लिए 4th वाला क्या है, option गलत है, IP address गलत है, clear है, तो point बिल्कुल दिमाग में बसा लिजेगा, कई बार ये exam में क्या किया जा चुका है, पूछा जा चुका है, तो याद रखना हर एक part की value 0 से 255 के बीच में ही होगी, ठीक है, हर एक part में, next question number 5, equal to length, bet का उत्तर 3 होगा, A option is true, B option is false, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है, अच्छा question है, थोड़ा दिमाग लगाना, देखते हैं कितने लोग सही answer दे पाएंगे, good, बढ़िया है, और आपका time अप हो चुका है, और इसका जो right answer होगा, false होगा, जी हाँ, length नाम का कोई function नहीं होता है, बिल्कुल, length नाम का ये function नहीं होता है, LEN होता है, LEN, GTS, length नहीं होता है, सिर्फ LEN, LEN होता है, दिमाग में बिल्कुल बैठा लीजेगा, length नाम का कोई function नहीं होता, इसलिए क्या होगा, false होगा, यह लिखा होता है, length और फिर bet होता तो यहां बिल्कुल 3 आएगा, answer क्या हो जाता, true हो जाता, next, question number 6, warm stands for, a option, write once, read many, b option, wanted once, read only, sorry, read memory, c option, write original, read memory, d option, none of the above, बताईगा, right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोसिस करिए का सही answer बताने की, और वीडियो को जल्दी से like कर दो, जिल लोगों ने भी तक like नहीं किया है, यहां, जल्दी से like कर दीजे, जिल लोगों ने like नहीं किया है, अच्छा question है, तब तक मैं warm के बारे में बता दूँ, यह वाइरस है, क्या है, warm क्या है, वाइरस है, दूसरा यह stand alone separate कर सकते हैं, spread कर सकते हैं, जरा समझना, stand alone का मतलब यह है, यह किसी file के साथ attach नहीं होते हैं, यह खुद बखुद सच्छम होते हैं, computer को infect करने में, clear है, infect करने का मतलब क्या है भाई, एक computer में थे, और दूसरे में च राइट वन्स, read, many, next question number 7, इंप्रेस का अधिक्तम जूम कितना होता है, A option 400, B option 500, C option 3000, D option 600, बताईगा राइट आंसर क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोसिस करिए का सही अंसर बताने की, और वीडियो के आखिर में आपके लिए surprise है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहें, जी हाँ, good, कुछ लोग का right answer आ चुका है, बहुत important question है, बहुत दार आपके exam में पूछा जा चुका है, जब से Kelsey क्या किया गया है, LibreOffice, Kelsey, LibreOffice में सबी आते हैं, Kelsey, Impress, राइटर ठीक है, तो जब से LibreOffice एड़ किया गया है, तब से हर महीने क्या किया जा चुका है, पूछा जा चुका है, तो याद रखना, Impress में maximum zoom 3000 होता है, Impress में maximum zoom, अधिक्तम zoom 3000% होता है, next question number 8, floor equal to floor 3, sorry, 234.542,10 का result क्या होगा, A option 234, B option 240, C option 230, D option 235, प्रताई का राइट एंसर क्या होगा, यहाँ पर result पूछा है, पूछा है आपका floor function का, 234.542,10, result क्या होगा, बताईगा, floor के बारे में तब तक मैं आपको hint बता रहा हूँ, floor function value को घटा देता है, जबकि ceiling function, floor क्या करता है, बढ़ा देता है, तो floor और ceiling दोनों के क्या है, opposite है, और मैंने याद करने का इसका तरीका भी बताया था, floor ऐसा दुकंदार है, जो छूट देता है, ceiling ऐसा दुकंदार है, जो छूट नहीं देता है, और पैसे बढ़ा के ले लेता है, तो जी हाँ, इसका जो right answer होगा, 2.30 होगा, clear है, क्या होगा, 2.30 का right answer होगा, हमने floor से बोला कि आप minimum 10 रुपे क्या कर सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है, नंबर को round करने के लिए, तो यहाँ पर इसने क्या किये, साड़े 4 रुपे घटा दिये, और 230 रुपे क्या कर लिए, ले लिए, clear है, floor क्या करता है, घटाता है, next question number 9, first Unix operating system किस भासा का प्रियोग करके बनाया गया था, A option C language, B option Java, C option Assembly language, D option none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds हैं आपके पास, कोसिस करिए का सही answer बताने की, good, और questions अच्छे लग रहे हों, unique लग रहे हों, तो बिल्कुल like कर दीजे, साथी साथ एक चीज मैं आपको और बता दूँ, वहाँ पर आपको repetitive questions मिलेंगे ही मिलेंगे, जो बार-बार आ रहे हैं, लेकिन कुछ नए questions मिलेंगे, तो इसलिए mentally बिल्कुल तयार हो जाईए, कि जी हाँ हम नए questions के लिए भी तयार हैं, और जो repetitive questions आएंगे, उनके लिए भी हम क्या हैं, तयार हैं क्यों, क्योंकि इस बार हमें triple C क्या करना है, clear करना है हर आलत में, ज एसेंबली language का यूज करके बनाए गया था, clear है, तो इसका option number C क्या होगा, सही होगा, next question number 10, निमलिकित में कौन सा translator, source code को line by line translate करता है, A option compiler, B option interpreter, C option assembler, D option all of the above, बताईगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही आंसर बताने की, comment या chat में आंसर बता सकते हैं, और आपका time हो चुका है, अब बिलकुल point याद कर लीजेगा, interpreter line by line translate करता है, interpreter line by line translate करता है, clear है, किसको high level language, code को, ठीक है, high level language में लिखे गए, code को machine language में translate करता है, वो भी कैसे, line by line, clear है, compiler पूरे source code को एक बार में ही translate कर देता है, assembler, assembly language को translate करता है, और तीनों ही किस में translate करते हैं, machine language में, क्यों, क्योंकि computer सिर्फ एक ही language समझता है, वो है आपकी machine language, clear है, याद कर लीजेगा, एक question आता है, तकरीवन इस topic से, question number 11, compiler interpreter से तेज कारी करता है, a option है true, b option है false, बताएगा right answer क्या होगा, five seconds है आपके पास, और आपका time up हो चुका है, जी हाँ, ये बिलकुल true होगा, अभी मैंने उपर आपको hint बताई दी थी, compiler एक साथ translate करता है, interpreter line by line करता है, तो simple समझने वाली बात है, compiler तेज काम करता है, interpreter से, next question number 12, equal to round 523.123,2 का result क्या होगा, A option, 523.12, B option, 523.1, C option, 523.123, D option, none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, five seconds है आपके पास, और calc के function से भी आपको जो triple c के paper में बात करें, तो 2 से 5 question देखने को मिल सकते हैं, variate करेगा, 2 से 5 के बीच में, और एक question तो आफिक्सी माल लो, ठीक है, आपका time up हो चुका है, और इसका जो answer आएगा, कुछ लोग दे भी चुके हैं, very good, तो इसका right answer होगा, A, ठीक है, यहाँ पर round function क्या करता है, यह दसमलों के बाद कितने अंक रहेंगे, ठीक है, वो आप निर्धारित कर सकते हैं, मैंने कॉमा के बाद 2 लिखा है, तो मैंने क्या बोला है भाई, हाँ भाई, दसमलों के बाद 2 अंक होने चाहिए, 2 digits होनी चाहिए, तो result क्या जाएगा, 523.12, next question number 13, impress की file का default name क्या होता है, A option presentation, B option presentation 1, C option untitled 1, D option none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही answer बताने की, और आपका जो time है वो अप हो चुका है, right answer होगा, untitled 1, कुछ लों का right answer आ चुका है, बढ़िया, very good, untitled 1, क्या होता है, by default name होता है, एक point बोलना हूँ, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजेगा, writer, impress, calc, ठीक है, या दूसरे सब्दों में कहें, libra office के जितने भी part हैं, उन सभी में, सब की file का default name जो होता है, वो untitled 1 ही होता है, clear है, writer की file की बात करें, तो वहाँ भी untitled 1, calc की भी बात करें, वहाँ पे भी untitled 1, impress की बात करें, untitled 1, clear है, और जितने remaining बचे हुए हैं, सभी की file का नाम क्या होता है, untitled 1, तो बिल्कुल या दखना, वो किसी के नाम से पूछ लें, writer से पूछ लें, calc पूछ लें, impress पूछ लें, drop पूछ लें, base data पूछ लें, या दखना, file का नाम by default क्या होता है, untitled 1, next question number 14, निमलिकित में कौन सा conditional function नहीं है, A option sum if, B option if, C option and, D option auto sum, पताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही answer बताने की, जी हां good, पढ़िया, good, और आपका time अप हो चुका है, यहाँ पर जो सिर्फ नहीं है conditional function वो आपका auto sum क्या नहीं है, conditional function नहीं है, remaining जितने भी हैं, वो सभी क्या है, conditional function है, clear है, next question number 15, impress by default page orientation land escape होता है, A option है true, B option है false, बताएगा right answer क्या होगा, impress में by default page orientation land escape होता है, true है कि false, बताएगे 5 seconds है आपके पास, good, good, बढ़िया है, कुछ लोग का सही answer आचुका है, very good, तो इसका जो right answer होगा, जी हाँ, true होगा, clear है क्या होगा, true होगा, impress में by default जो page का orientation होता है, वो land escape ही होता है, next question number 16, impress में spelling check नहीं होता है, A option है true, B option है false, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही answer बताने की, जी हाँ, good, बढ़िया है, कुछ लोग का right answer आप भी चुका है, आपका time भी up हो चुका है, right answer होगा false, जी हाँ, बिल्कुल, spelling check होता है, impress में भी, calc में भी, आपका writer में भी, सभी में क्या होता है, spelling check होता है, और spelling check की shortcut की भी कई बार आपकी exam में पूछा है, तो F7 या दखना, spelling and grammar check, F7, clear है, क्या रहेगी, F7, next question number 17, desktop का background नहीं बदला जा सकता, A option है true, B option है false, बताईगा क्या होगा, right answer, बहुत easy question है, 5 seconds है, आपके पास, कोसिस करिए का सभी answer बताने की, good, बढ़िया, कुछ लोग का right answer आप भी चुका है, और आपका time भी up हो चुका, right answer होगा, false, क्या होगा, false, जी हाँ, desktop का background बदल सकते हैं, इन्होंने बोला नहीं बदल सकते हैं, इसलिए क्या होगा, false होगा, next question number 18, DZ Locker में account बनाने के लिए आवशकता होती है, A option mobile number, B option आधार, C option both A and B, D option none of the above, बताईगा right answer क्या होगा, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, और नॉव्मबर, चारों महिनों में जो paper होए है, सभी में question आ चुका है, important है, याद कर लिजेगा, 5 seconds है, good, बढ़िया है, खुश्च लोग का right answer आ भी चुका है, और आपका time भी हो चुका है, यहाँ पर होगा, both A and B, C option क्या होगा, इसका right answer होगा, next question number 19, ISP stands for, A option internet service provider, B option internet service provider, C option internal service provider, D option none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है, यह question भी बहुत बार आ चुका है, आपके exam में, बताएगा right answer क्या होगा, और वीडियो के last में, आप लोगों के लिए surprise है, good, और आपका time अप हो चुका है, right answer होगा, इसका A, internet service provider, clear है, ISP stands for, internet service provider, next question number 20, Libra office में, save as की shortcut की क्या होती है, बताएगा, कोशिस करिएगा, जी हा, good, तो इसका जो right answer होगा, वो C होगा, control, shift, plus, S क्या होगा, इसकी shortcut की होती है, और ये भी बहुत बार, exam में क्या कर चुके हैं, आपके, पूछ चुके हैं, तो बिलकुल याद रखिएगा, इसका right answer क्या होगा, control, plus, shift, plus, S, clear है, Libra office में, save as की shortcut की क्या होती है, control, plus, shift, plus, S, next question number 21, B to B stands for, A option, buy to buy, B option, business to business, C option, broadband to broadband, D option, none of the above, बताएगा, right answer क्या होगा, five seconds है, आपके पास, courses करेगा, सही answer बताने की, good, good, और ये important है, G to C, B to C, B to B, C to C, इनको याद कर लेना, पूछा गया है, A question आने की, पूरी-पूरी क्या है, संभावना है, तो ये 5 याद कर लेना, ठीक है, तो जी हाँ, इसका right answer होगा, B to B, business to, business clear है, B option क्या होगा, इसका, सही होगा, next question number 22, तो state pair cable में, कितने wire होते हैं, A option है 8, B option है 10, C option है 6, D option है 12, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोश्चिस करिएगा, सही answer बताने की, good, बढ़िया है, और आपका time अप हो चुका है, और जो right answer होगा, जी हाँ, इसके अंदर 8 wire होते हैं, बिल्कुल याद रखना, twisted pair cable में 8 wire होते हैं, next question number 23, SGML stands for, A option, standard generalized markup language, B option, salt generalized markup language, C option, simple generalized markup language, D option, none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है, और आपका, जी हाँ, time अप हो चुका है, और इसका जो right answer होगा, A होगा, standardized, standard, generalized markup language, याद कर लिजेगा, ये number के paper में आया था, ये number के paper में क्या था, आया था, SGML stands for, standard, generalized markup language, next question number 24, SDMI cable का प्रियोग किसलिए करते हैं, A option, connect mouse, B option, connect keyboard, C option, connect printer, D option, connect projector, बताईगा, right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, और अभी भी जिन लोगों ने वीडियो को भाई, like नहीं गया, like कर दो, जितना ज्यादा लाइक करोगे, उतने नए questions मिलेंगे, clear है, साथी साथ, आप लोग comment या चैट में बताते रहो, जो 5 को, 5 अभी दिसंबर को, आपकी most important question की, class होगी, 100 questions की, वो किस time रखी जाए, 8 बजे, या 7.5 बजे से, clear है, timing बताते रहे ये चैट में, जो आप लोग time बताएंगे, वही set कर दिया जाएगा, और आपका, जी हाँ, time up हो चुका है, connect projector, clear है, किसलिए use होगा, connect projector के लिए क्या होगा, use होता है, HDMI cable का, clear है, projector भी connect कर सकते हैं, और monitor भी, ठीक है, VGA port और HDMI port याद रखना, monitor या projector को जोड़ने के लिए, प्रियोग किये जाते हैं, VGA और HDMI, next question number 25, OSI model की कौन सी layer, encryption और decryption का का काम करती है, A option है, transport layer, B option है application layer, C option है presentation layer, D option है data link layer, बताएगा right answer क्या होगा, five seconds है, कोसिस करिए कैसे answer बताने की, आपका time अप हो चुका है, इसका right answer होगा, C presentation layer, clear है next question number 26, निमलिखित में कौन सा image file format नहीं है, A option GIF, B option PNG, C option JPG, D option date, बताएगा right answer क्या होगा, और ये question में online करा चुका हूँ, पहले भी ठीक है, ये number के मन्त में आया था, और आपका time जी हाँ, अप हो चुका है, right answer होगा, इसका D, date, year है ध्यानकना, remaining 3 क्या है, image file format है, जबकि date क्या है, window में use होता है, file format है, data के लिए ठीक है, next question number 27, निमलिखित में, किस technology का प्रियोग करके, सब्द को capture कर translate किया जाता है, जिससे computer, mobile आज ही समझ सकें, A option है, language translator, B option है, wise translator, C option है, speech recognition, D option है, none of the above, बताई का right answer क्या होगा, 5 seconds है, और, good, good, comment या चैट में answer बताते रहिए, और आपका time अप हो चुका है, right answer होगा, speech recognition, clear है, next question number 28, net escape, navigator उधारन है, A option utility software, B option system software, C option application software, D option none of the above, बताईएगा right answer क्या होगा, 5 seconds हैंब के पास, कोशिस करिएगा, सही answer बताने की, जी हाँ good, बढ़िया है, सही है, good, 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 तो इसका जो right answer होगा, application software होगा, C option क्या होगा, इसका right होगा, क्यों, क्योंकि जो हमारा net escape navigator है, वो browser का example है, और सभी browser application software की category में आते हैं, next question number 29, equal to sum 3, product 6,2 का output क्या होगा, A option है 15, B option है 18, C option है 36, D option है 24, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds से आपके पास, कोशिस करिएगा, सही answer बताने की, good, बढ़िया है, कुछ लोग का right answer आ चुका है, बढ़िया good, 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 सही है, तो इसका जो right answer होगा, वो आपका 15 होगा, A option right होगा, next question number 30, अच्छा जल्दी से बात कलेतें कैसे, समझेगा product पहले होगा, 6,2,2 होगा, बाहरा कर 3 जुड जाएगा, तो answer के हमले जाएगा 15, पहले inner function solve होगा, फिर उसके बाद आपका outer function, ठीक है, तो पहले inner function solve होगा, 12 मिला, फिर उसके साथ outer होगा, तो 12 प्लस 3, 15, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, 15 हो जाएगा, next question number 30, कलC में has name error आती है, कब आती है, A option, incorrect cell address पर, B option, incorrect function name पर, C option, divide by 0, D option, none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोसिस करिएगा, गुड्ट, बढ़िया है, कोसिस करिएगा, और आपका जो time है, जी हाँ, अब हो चुका है, और इसका जो right answer होगा, B option क्या होगा, इसका right होगा, incorrect function name पर क्या होता है, has name error आती है, incorrect function name पर has name error आती है, next question number 31, निमलिखित में किस communication channel में, दोनों ही दिशाओं में, डाटा भेजा या प्राप्त किया जा सकता है, A option है, simplex, B option है, half duplex, C option है, full duplex, D option है, none of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, courses करिएगा सही answer बताने की, good, बढ़िया है, 5 seconds है आपके पास, और आपका time जो हो चुका है, वो अप हो चुका है, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा, good, यहाँ पर non नहीं होना चाहिए, यहाँ पर all होना चाहिए, ठीक है, all of the above, इसका right answer होगा, mistake हो गई है, लिखते समय, ठीक है, नहीं, all of the above नहीं होगा, both b and c होगा, ठीक है, both b and c, 31st का right answer क्या होगा, both b and c, d वाला लिखने में mistake हो गया है, ठीक है, half duplex में भी both way communication possible है, full duplex में भी both way communication possible है, तो right answer क्या होगा, both B and C, ठीक है, तो D वाले में क्या होना चाहिए, both B and C, next, question number 32, website किसका समू है, A option HTML pages, B option links, C option images, D option all of the above, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही answer बताने की, good, बढ़िया है, good, good, सही है, जी हाँ, इसका जो right answer होगा, आप भी चुका है काफी लोगों का, right answer होगा, all of the above, next, question number 33, writer में by default text align होता है, A option left, B option center, C option right, D option justify, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिएगा सही answer बताने की, जी हाँ, और आपका time जो है, अब हो चुका है, इसका right answer होगा, A, left align होता है, ठीक है, यादक ना, right hand में by default text कैसा align होता है, left align होता है, next question number 34, internet के लिए telephone line को computer से जोड़ने के लिए किस networking device का प्रियोग करेंगे, A option hub, B option switch, C option repeater, D option modem, बताएगा right answer क्या होगा, 5 seconds है आपके पास, कोशिस करिए कैसा answer बताने की, good, तो right answer जो इसका होगा, modem होगा, D क्या होगा, modem होगा, ठीक है, internet के लिए telephone line को क्या कर सकते हैं, जोड़ने के लिए किस का है उसका कर सकते हैं, modem का, next question number 35, ट्विटर का सुरुवाती नाम क्या था, A option, T, ट्विटर, ठीक है, T, डबलू, डबल टीर, B option, फिर ये भी ट्विटर ही बोल सकते हैं, ठीक है, T, डबलू, डबल टीर, C option, T, डबलू, डबल टीर, D option, none of the above, 5 seconds हैं बताएगा, right answer क्या होगा, प्रवाती नाम क्या था, वो बताना है आपको, good or आपका time up हो चुका है, जी है, right, प्रवाती नाम क्या था, T, डबलू, डबल टीर, ट्विटर, ठीक है, T, डबलू, डबल टीर, या दखना, T, डबलू, डबल टीर, क्या था, इसका, शुरुवाती नाम था, next question number 36, QR stands for A option, quick react code, B option, quick return code, C option, quick response code, D option, none of the above, बताएगे का right answer क्या होगा, 5 seconds है, ये question भी आपका 4 मंत में लगातार आ ही रहा है, ठीक है, उसको भी याद रखना है, easy है, याद भी होगा सभी को, good, काफिलों का right answer आ भी चुका है, और इसका right answer होगा, C, quick response code, clear है, C option क्या होगा, इ next, file explorer की shortcut key, A option, win plus E, B option, win plus I, C option, win plus M, B option, none of the above, बताएगे का right answer क्या होगा, 5 seconds है, आपके पास, और आपका जी हाँ, time हो चुका है, अब, right answer होगा, win plus E, A option, इसका क्या होगा, right होगा, next, question number 38, file explorer मतला समझने, आपर drives दिखती है, A, B drive, C drive, जो भी है, ठीक है, अच्छे, question याद आगे आपके दिमाग में, ठीक है, याद आगे तो पूछ लेता हूँ, जब भी हम computer देखते हैं, laptop, computer, आस तक आपने देखा होगा, A और B drive नहीं होती है, क्यों नहीं होती है, यह आपका home है, comment करके बताईएगा, last में मैं याद भी दिला दूँगा, 38 है, UPI registration करते समय, mobile number की जरूरत नहीं होती है, A option is true, B option is false, बताईगा, right answer क्या होगा, 5 seconds है, good, good, आ चुका है काफिलों का right answer, आपका time भी up हो चुका है, इसका right answer होगा false, जी हाँ, जब हम UPI के लिए registration कर रहे होते हैं, तो हमें mobile number की जरूरत होती है, साथी साथ एक point और बोला हूँ, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजेगा, mobile number वो mobile number चाहिए होगा, जो bank account से जुड रहा है, तो UPI में जब मैं use कर रहा होँगा, registration करूँगा, तो वहाँ पर वही number enter करूँगा, जो मेरे bank account से जुड़ा हुआ है, next question number 39, राइटर में नया document open करने के लिए shortcut की क्या होगी, A option, control plus M, B option, control plus N, C option, control plus D, और D option है, control plus T, तो बताएगा right answer क्या होगा, five seconds है, थोड़ा question को पढ़िएगा, answer दीजेगा, नया document open करना है, पुराना नहीं कोई, ठीक है, तो जी हा, good, तो इसका right answer, जी हा, बिल्कुल याद रखिएगा, कहीं पर भी नया document open करना है, मतलब नई फाइल open करनी है, तो right answer क्या होगा, control plus N, क्या दखना, कहीं पर भी, नई फाइल open करनी ह इंप्रेस, Kelsey, writer, draw, कोई भी, तो control plus N, use होता है, next question number 40, और याज के, क्या है, last question है, और इसके बाद आपको surprise बताया जाएगा, 40 क्या है, twitter का logo क्या है, A option, eagle, B option, peacock, C option, Larry bird, D option, hell, hen, ठीक है, बताएगा, right answer क्या होगा, 5 seconds है, और वीडियो को like कर दीजिए, जिन लोगों ने अभी तक like नहीं किया भाई, और जादा से जादा लोगों को क्या कर दीजिए, share कर दीजिए, तो इसका जो right answer होगा, time up हो चुका है, Larry bird होगा, ठीक है, क्या होगा, Larry bird होगा, last question, ठीक है, ये last था, याद कर लीजिएगा, surprise य क्या बोला है मैंने, A और B drive क्यों नहीं होती है, ये comment करके बताइएगा, clear है, साती सात, जो marathon class होनी है, या मतलब full mock test होना है, उसका time क्या रहेगा, comment ये chat में जरूर बताइएगा, clear है, और preparation related कोई भी problem है, तो आप WhatsApp कर सकते हो, email कर सकते हो, आपको full help provide की जाएगी, तो वीड test, update triple C की मिलती रहेगी, कल मिलते हैं, रात 9 बजे, नए mock test के साथ, good bye